नमस्कार, जय माता रानी की दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करते हैं माता रानी के आशीर्वाद से आप सब ठीक होंगे। और यहाँ हम हरी मिर्च का अचार बनाएंगे। तो हरी मिर्ची को हमने धो के पंखे के नीचे सुखा लिया है। तब तक हम कर लेते हैं सब्जी की तैयारी। और मिर्ची हमारी सूख गई है, पानी बिल्कुल ही नहीं रहा है। और मिर्ची को हम काट लेते हैं। तो हम पहले डंठल सारी मिर्ची का हटा लेते हैं और इसी तरह से मिर्ची को काट लेते हैं। ये देखिए, और ये हमने लिया है चार नींबू, ये लिए कलौंजी, अजवाइन, मेथी, सौंफ और ये लिए हमने काली वाली राई, कोई पीली वाली राई भी लेते हैं। और ये नमक, हल्दी, जीरा, हींग और ये लिए लाल मिर्ची। जो लाल मिर्ची हम थोड़ी डालेंगे क्योंकि हरी मिर्ची हमारी तीखी वाली है। और ये लिए है धनिया पाउडर और ये लिए है सरसों का तेल। तो अब चलते हैं रसोई में और एक हम चढ़ा देते हैं कढ़ाई। तो कढ़ाई में हमने डाल दिया है मेथी और सौंफ। मेथी और सौंफ को थोड़ी देर के लिए भून लेते हैं, ज़्यादा देर के लिए नहीं भूननी है। उसके बाद में हम डालेंगे जीरा और अजवाइन, क्योंकि अजवाइन और जीरा को थोड़ी देर के लिए भूनना है, इसलिए थोड़ी मेथी और सौंफ भून जाएगी तो उसके बाद में हम अजवाइन और जीरा डालेंगे। कोई कच्चा मसाला भी डाल देते हैं, लेकिन मैं यहाँ भूंज के डालूँगी क्योंकि भूंज के डालने से अचार का स्वाद थोड़ा अलग सा हो जाता है और अचार ख़राब भी नहीं होता, अचार अच्छा बनता है। तो जो चटनी बनाते हैं हम उसी में उनको पीस लेते हैं। मिक्सी जार में नहीं पीस रही हूँ, इसी में पीस रही हूँ। और ये हमने कढ़ाई चढ़ा दी है, इसमें हमने डाल दिया है तेल और तेल को होने देते हैं गरम। तेल हमारा गरम हो गया है और हम इसमें डाल देते हैं हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची। और प्लीज़ आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। और वीडियो पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हमारा वीडियो कैसा बना। और यहाँ मैंने धनिया पाउडर भी डाल दिया है और नमक नमक थोड़ा अचार में ज़्यादा डालना है क्योंकि ज़्यादा नमक डालने से अचार ख़राब नहीं होता। और एक चम्मच मैंने डाला है काला नमक। और ये जो मसाला हमने पीसा था सौंफ मेथी, वो भी हमने डाल दिया है। और अब हम डालेंगे इसमें हींग और कलौंजी। अब हम इसमें डाल देते हैं हरी मिर्ची और फिर हम कर लेते हैं मिक्स। अब हम मिक्स कर लेते हैं। और राई डालना मैं भूल गई थी, तो अब हम इसमें राई डाल देते हैं क्योंकि पहले हम राई डालना भूल गई थी। तो ये राई भी हमने डाल दी है और हम मिक्स कर लेते हैं। और अब हम डाल देते हैं जो हमने चार नींबू लिया था उन्हीं का रस। कोई विनेगर डालते हैं, लेकिन मैं यहाँ नींबू का रस ही डाल रही हूँ।
और अब हम थाली में निकाल देते हैं क्योंकि ठंडा हो जाएगा। ये अचार हमारा ठंडा हो गया और अब हम भर लेते हैं डब्बे में। और ये बहुत दिन तक ख़राब नहीं होगा, आप भी बनाइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हमारा अचार कैसा बना, वीडियो आपको कैसा लगा। तब तक के लिए जय माता रानी की।